दोस्तों आज मेरे पास है आपके लिए लावा की तरफ से एक और इनका ज़बरदस्त स्मार्टफोन lava Blaze X। यहाँ पर देख सकते हैं lava Blaze X X five G smartphone है और छः जी बी रैम के साथ आता है, साथ में छः जी बी एडिशनल रैम है जो कि कोई मायने नहीं रखती है। लावा ने अपना बहुत ही अच्छा काम किया है अपने पंद्रह सोलह हज़ार रुपये बजट में। ये फ़ोन आपको ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों जगह देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको फ्री सर्विस होम देखने को मिलता है, यानी कि आपके डोर पर आपको सर्विस मिलेगी अगर फ़ोन में कोई दिक्कत होती है, ऐसा इनका कहना है। बाकी पीछे एक साइड यहाँ पर बहुत सारे इनके फीचर्स लिखे हैं जो कि three D curved AMOLED display है, दो सौ चालीस हर्ट्ज़ का पैनल है जो कि काफ़ी ज़बरदस्त है, प्राउडली इंडियन। आज इस वीडियो में इसी की unboxing करेंगे और आपको पूरा डिटेल के साथ बताएंगे कि lava Blaze X five G smartphone कैसा है। आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। चलिए unboxing करते हैं विदाउट इंट्रो। तो सबसे पहले इस बॉक्स को हटाते हैं ऊपर से। फ़ोन काफ़ी अच्छा होने वाला है क्योंकि ये लावा की तरफ से है, तो लावा ने बहुत ही अच्छा प्रयास किया है। ऊपर एक सेक्शन देखने को मिलता है, तो यहाँ पर देखते हैं इसमें क्या है। इसमें हमको एक कवर देखने को मिल जाता है, ये एक सिलिकॉन का कवर है, सॉरी ये ट्रांसपेरेंट कवर है जो कि बहुत ही हल्की क्वालिटी के होते हैं। जी हाँ, इनको रखते हैं साइड से और फ़ोन हमारा अंदर निकल आता है। मुझे लगता है ये पहले ही अनबॉक्स हो चुका है, जी हाँ, क्योंकि उल्टा रखा हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पीछे जो ये कलर है काफ़ी ज़बरदस्त है और लाइट पर्पल कलर पीछे की साइड काफ़ी ज़बरदस्त दिखने में लगा है। एक से सिनेमैटिक आप कह सकते हैं लुक पीछे की साइड दे रहा है। और यहाँ पर जो फ़ोन है उसका जो Display है, बाकी जो फ़ोन का साइज़ है वो एकदम नॉर्मल साइज 6.6 इंच का है आई थिंक, अभी मैंने देखा नहीं है Display. तो जो क्वालिटी है फ़ोन की जो देखने में लग रहा है, फील्स वगैरह सब कुछ एकदम अच्छा है। तो फ़ोन को हम ऑन करते हैं, उसके बाद इसके फीचर्स पर बात करते हैं। दोस्तों ये फ़ोन जब बॉक्स से निकला तो एकदम डाउन था, मैंने भी इसको कुछ परसेंट चार्ज किया है जिससे आपको इसके unboxing एंड रिव्यू दिखा पाऊँ। तो आपको बात करते हैं इसके फीचर्स की। तो पीछे आपको चौंसठ मेगापिक्सल का सोनी का कैमरा देखने को मिल जाता है और यहाँ पर नीचे आपको लावा 5G की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। कैमरा की बात करते हैं तो कैमरा मॉडल काफ़ी बड़ा है और एक फ्लैश लाइट भी पीछे दी गई है। फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल की सेल्फी देखने को मिल जाती है जो कि काफ़ी ज़बरदस्त है। फ़ोन की बात करते हैं तो फ़ोन एकदम क्लीन है, कोई बहुत ज़्यादा थर्ड पार्टी ऐप्स नहीं दिए गए हैं। ये बहुत ही अच्छा इन्होंने काम किया है। और जो फ़ोन का यूआई वगैरह है मुझे लगता है मोटो जैसा आपको फील देगा। और जो साइज़ है, जो फ़ोन का बेड है, लेंथ है, वो मुझे मोटो जैसा कुछ कुछ फील दे रहा है। तो फ़ोन को थोड़ा साइड से रखते हैं और देखते हैं बॉक्स में और क्या है। तो यहाँ पर आपको बॉक्स में एक आपको टाइप सी केबल देखने को मिल जाती है, टाइप ए टू सी, और एक आपको चार्जर देखने को मिल जाता है। बॉक्स में ही चार्जर देखने को मिलता है। चार्जर को बाहर निकालते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं ये लावा की ब्रांडिंग वाला चार्जर है और ये आई थिंक पैंतीस वाट या फिर पैंतालीस वाट के आसपास का चार्जर है। अभी बॉक्स पर थोड़ा फीचर्स को देख लेते हैं कि यहाँ पर क्या-क्या फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं। तो बॉक्स के पीछे आते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको three D curved full H D plus AMOLED display देखने को मिल जाती है। मीडियाटेक का डायमेंसिटी 6300 प्रोसेसर देखने को मिल जाता है जो कि ऑक्टा कोर 2.4 गीगाहर्ट्ज़ की क्लॉक स्पीड पर वर्क करता है। एक सौ अट्ठाईस जी बी की मेमोरी है, U F S two point two का इसका स्पीड है। यहाँ पर वो चौंसठ मेगा पिक्सल का कैमरा सोनी सेंसर का और सोलह मेगा पिक्सल का सेल्फी में देखने को मिल जाता है। 6.67inch की full H D one twenty hertz display है with wide wide L N L one support से आती है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है और थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जर मैंने आपको ऑलरेडी बताया। और पाँच हज़ार एम की पावरफुल बैटरी है। क्लीन एंड्रॉयड 14 है, O S not no bloatware no ads, जी हाँ कोई ब्लॉटवेयर नहीं है। और ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाता है, क्योंकि बहुत से ब्रांड आजकल नहीं दे रहे हैं, तो यहाँ पर लिखा है। बाकी फ़ोन में जो भी निकला है वो सब कुछ जिसके साथ है। ओवरऑल गाइस अगर हम बात करते हैं इस फ़ोन के क्वालिटी के बारे में, तो अभी मैंने बहुत ज़्यादा डीप में तो नहीं गया हूँ, लेकिन हाँ थोड़ा सा अगर हम बात करते हैं इसकी यूआई की, तो यूआई मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। फ़ोन काफ़ी स्मूथ रन हो रहा है। One twenty sorry two forty hertz का ये रिफ्रेश रेट है, ऐसा यहाँ पर उन्होंने लिख के दिया टू फोर्टी हर्ट्स का, जो कि काफ़ी ज़्यादा ही मतलब कह सकते हैं फास्ट है डिस्प्ले के मामले में। यहाँ पर आप देख सकते हैं एंड्रॉयड 14 आपको देखने को मिल जाता है। अगर हम इसके कैमरा सेक्शन में चलते हैं, आपको दिखाते हैं कैमरा क्वालिटी कैसी है, तो यहाँ पर हमने अभी वन एक्स जो है फ़ोटो ओपन हुआ है मेरा। यहाँ पर अगर हम ऑप्शंस की बात करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है पिक्चर साइज़ का। पिक्चर साइज़ आप छोटा बड़ा कर सकते हैं, हमने 16.9 में लिया है। और ये touch shooting, self timer, grid line, volume की features, anti flicker, long press, custom, ये सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। वाटर मार्क को हम जो है ऑन कर लेते हैं, जिससे आपका फ़ोटो में वाटर मार्क जो है आ जाए। अब हम आते हैं वीडियो वाले ऑप्शन में, देखते हैं वीडियो में क्या क्या सपोर्टेड है। तो यहाँ पर आपको वीडियो के मामले में वीडियो क्वालिटी पकड़ जाते हैं, तो यहाँ पर आपको बी जी ए यानी चार सौ अस्सी, एच डी सात सौ बीस, full H D one thousand eighty P और टू के तक का रेजोल्यूशन देखने को मिलता है। टू के में केवल थर्टी फ्रेम पर सेकंड पर ये वीडियो शूट होगा। तो इस कैमरे में आप अंदाज़ लगा सकते हैं, आप बहुत ज़्यादा जो है हाई फाई रिकॉर्डिंग या नहीं कर सकते हैं, हाई फाई रिकॉर्डिंग के हिसाब से नहीं। लेकिन आप फुल एच डी में आते हैं तो यहाँ पर आपको साठ फ्रेम पर सेकंड का ऑप्शन देखने को मिलता है। जहाँ पर आप कस्टम में कुछ फीचर्स वगैरह जो है अपने ऐड कर सकते हैं। ओवरऑल अगर हम सेल्फी की बात करते हैं तो सेल्फी यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कैमरा है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा है। आगे की तरफ कुछ सैम्पल्स जो है अभी हम आपको दिखाएंगे। फिल्म का ऑप्शन है यहाँ पर, फिल्म आप क्रिएट कर सकते हैं अलग अलग फ़िल्टर के साथ। यहाँ पर आपको फ़िल्टर्स के ऑप्शन देखने को मिलते हैं, ये आप देख सकते हैं जो ऑप्शंस यहाँ पर हैं। पोर्ट्रेट में आप जा सकते हैं, पोर्ट्रेट की बात करते हैं तो अपर्चर लेवल वन अपर्चर तक जाता है, एफ वन पॉइंट वन। ब्यूटी का ऑप्शन मिल जाता है, साथ में मोर ऑप्शंस में जाते हैं तो यहाँ पर बहुत सारे फीचर्स हैं, like document correction, group photo, A I emoji, GIF, pro video, dual video, pro mode, panorama mode, U H D, slow motion, time lapse, macro, ये सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। मैक्रो लेंस भी दिया गया है इस बजट में, तो काफ़ी अच्छा है, मतलब इस बजट में दिया। बाकी टू एक्स आपको ऑप्टिकल जूम देखने को मिल जाता है। और अगर हम पोर्ट्रेट की बात करते हैं तो पोर्ट्रेट आपको कोई भी जो है ऑप्टिकल जूम लेंस देखने को नहीं मिलता है। पोर्ट्रेट में फीचर्स की बात करते हैं, सेम सारे फीचर्स हैं आपके पास जैसा आपको फोटो वाले ऑप्शंस में देखने को मिलते हैं। तो कुछ सैम्पल्स और शॉर्ट्स आप देख सकते हैं हमारी स्क्रीन पर, जिन्हें आप देखकर बता सकते हैं कि इनकी क्वालिटी कैसी है।
बाकी यहाँ पर आपको पाँच हज़ार एम की बैटरी है और यहाँ पर आपको थर्टी थ्री वाट का चार्जर मिलता है, जो कि अराउंड डेढ़ घंटे से ज़्यादा समय ले लेगा। क्योंकि अभी मैंने इसको ये फ़ोन बिल्कुल एकदम डाउन निकला तो मैंने छः परसेंट सात परसेंट अभी इसको मैंने चार्ज किया था, तो जो है अभी छः परसेंट है। यहाँ पर एक सौ अट्ठाईस जी बी की स्टोरेज है, जिसमें उन्नीस परसेंट जो है यूज़ होकर आई हुई है। अगर हम बात करते हैं इनके फीचर्स की, तो कोई बहुत ज़्यादा भर भर के फीचर्स नहीं दिए गए हैं। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट है, जिसको अगर हम test कराते हैं, आप अगर हम फिंगर की टेस्टिंग करते हैं, थोड़ा सा यार मुझे लगता है हाँ लेट है, लेकिन अगर हम बजट के हिसाब से देखते हैं तो काफ़ी ठीक है। पॉइंट वन सेकंड का समय तो है लेता है, लेकिन हाँ ठीक है अगर इस बजट में देखते हैं। बाकी अगर फ़ोन के हम चारों तरफ देखते हैं तो यहाँ पर आपको type C charging, speaker grills, ऊपर आपको एक सेकेंडरी माइक्रोफोन, नीचे एक प्राइमरी माइक्रोफोन, एक साथ में सिम ट्रे का ऑप्शन देखने को मिलता है। और राइट साइड में आपको वॉल्यूम की up and down, power on off button, उसके जस्ट नीचे। लुक मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पर जो उन्होंने दिया है, मतलब लावा ने बहुत ही अच्छा काम किया अपनी तरफ से। अगर देखते हैं पैटर्न देखते हैं, स्टार लाइन जो है काफ़ी ज़बरदस्त है। और पूरा इस साइड में देखते हैं लेफ्ट साइड में तो एकदम जो है पूरा फिनिश है, एकदम खाली है, कोई भी ज़्यादा फीचर्स नहीं दिए गए साइड बाय साइड, जो भी आपका एडजस्टेड किया गया। अगर फिंगर की बात करते हैं तो फिंगर काफ़ी फास्ट है, फीचर्स के मामले में काफ़ी अच्छा है, फुल एच डी प्लस का डिस्प्ले है। तो ओवरऑल अगर हम बात करते हैं इस फ़ोन की, तो मेरे हिसाब से ये lava Blaze X five G पंद्रह हज़ार रुपये के बजट में आप ले सकते हैं अगर आप एक इंडियन फ़ोन लेना चाहते हैं। और अगर आपको बहुत ज़्यादा अच्छे फ़ोन चाहिए तो आपके लिए मार्केट में कई सारे फ़ोन अवेलेबल हैं जिन्हें आप परचेस कर सकते हैं। I hope आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप एक और अगली नए नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए tata, bye bye and thank you.